से पहले आप यहाँ पर फोटू देख सकते हो जो जिसस चाइल्ड जितने भी नभी रहे हैं यानि लब सवालाख नभीयों का जिकर हुआ उनमें से इसालिसलाम है और उनकी मा का नाम है मा मर्यम जो क्रिस्टन लोग है वो मतलब इसालिसलाम को इमेज और गोड यानि अल्ला क रहते थी यहां देखो यहां पर ना एक मंदर हुआ करता था बड़ा ओजो एक पिलर ना यह केबल एक पिलर दिखाए दे रहा है बाकि सारे पिलर जो हैं यहां से हैड चुके हैं लब और सो सा जादा पिलर थे बो में जगह दिखाँगा के पहले कैसे लगती थी और यह द ऑर मैं इस में हूँ कोसेधासि मने दोस्तो आज को ब्लोग ने बहुत इस पेसल होने वाला है कि आज हôm जा रहे है वर्जिन मदल मैयारी हाॉस मैं पता नहीं था क्या है जब मैंने गूगल पर चेक किया है तो मुझे बाद मों पता चला कि यह मां मर्यम का हाॉस है कि आपक मानते हैं, मानते हैं, इस तरीके से हमारे नभी नियक्ति करीम जाएंगे वहाँ पर और बहुताना चाहता हूं यह जो लोकेशन है ना यह को सड़ासी में तो एफसस है उसके पास ही वो लोकेशन है तो ब्लोग को शुरू करते हैं तो हम अंदर एंट्री कर चुके हैं और यह रास्ता दो अंदर जा रहा है नीचे जहां से हम घर देखने वाले हैं वर्जिन मेरी भाई गाड़ी से उतर चुका है थंड हो रही है बहुत तेज वाली थंड हो रही है अब भी बहुत तेज चल रही है तो देखो इधर बोर्ड लगा हुआ है हाजत मर्यम उनका घर हाउस ओफ वर्जिन मेरी यह पूरी कहानी काया मैं आपको बताओंगा बट इधर से जो है हम आगे चल रहे है यहाँ पर सीक्योरिटी बहुत टाइट होती है और यहाँ से जो है अभी हम अंदर जा रहे है और यह देखिए यह तरकी यहां के जंडा देखिए तो यह कैफिटेरिया है यानि मिटिंग पॉइंट है और यहाँ वापस आएंगे और मैं आपको पूरी कहानी समझाओंगा बट आप फोटो देख लीजिए यहां पर लिखा हुआ है यहां से आप पूरा पर सकते हो और यह मर्यम एना वे हाउस ऑफ दा वर्जिन मैरी देखिए यहां से अभी जो हैं अंदर को चल रहे हैं यहां भी जो है बोड लगा हुआ है आपको पता है। सबको पता है यहां तक कयामत के दिन इस आले सलाम कहा रहा हूंगे मैं अपनी मा मर्यम का सवाल नहीं करता कितनी मुहबबत दिखाई गई है इसी तरीके सा जब मुझा पता चला कि जो क्रिस्टन लोग है वो मतलब इस आले सलाम को the image of God यानि अल्ला का बेटा मानते हैं और उनकी मा यानि मा मर्यम तो यह उनका घर है मतलब लास्ट घर है वो यहां पर रही तो मैं सर्प्राइज हो गया अब दोखो सबका belief अलग है मुसलिम हम यह मानते हैं कि इसाल इसलाम नभी है उनकी मा मर्यम है यह लोग क्या मानते हैं अल्ला का वेटा मानते हैं और उनकी मा का नाम मर्यम और इसे इन्हों ने इंग्लिस में या गूगल पर जो चेक किया तो महा लिखा हुआ था Virgin Mary's house तो उसी घर को देखने के लिए आएं तो यह जगे जो है सेम बही है जहां पर हमने जो है लोग सिटी देखी थी यानि जो पच्छिस सो साल पुरानी जो सिटी देखी थी में ब आप पोच्छ करके पढ़ सकते हो पूरी तरीके से तो आभी हम आगे चल रहे हैं और वहां से जो है मा मर्यम का house देखने वाले हैं तो यहां से आप यह पिचर देख सकते हो और मैं एक concept और वदा दूं आपको यह बताने वाला हूं कि इसलाम में पिचर एलाव नहीं है क्य मैं मानता हूं हम तो accept करते हैं बट क्रिश्चन लोग आपको पता है जीसस की जो है वो पिचर मनाते हैं मामर्यम की पिचर मनाते हैं सेम जैसे जिवाए इराक में गया था तो बहापर उन्होंना हजत अली यानि जो सिय समूदा है उन्होंने हजत अली की तस्वीर मना रखी मैं अभी अंदर आ चुका हूं और यहां पर मैं आपको दिखाने वाला हूं हजत मर्यम अना एवे यहां पर उनका हाउस है तो आप देख सकते हैं यही जो है मा मर्यम का हाउस है घर है जो को मेरा काम है जग़ों को एक्स्प्लोर करना जब आप टर्की आते हो तो इस पर आहरे माय कहते हैं और हम मन्दः चलता हूँ फोट देसा बेता ह dar लेना जैनना अनञा कर साथार्ड के से हैं अनद Oleелित कर जो analyst करेसे अ temos नहीं में जाता हूं और यहां पर जो लोग आते हैं बहुत जगए और चलो उन्युन मन्दर चलता हूं यहां जैंता guitars ऑज ज़हां पर जो है मामर्यम रहती थी और फोटो लगवा है जो है चैनल ज़ा रहे थे और में इस चीज नहीं कि बट मैंने उस जगह को देखा तो मैं अभी बहार आ चुका हूं और थोड़ी सी हिस्ट्री और मैं भी आपको बताता हूं यह चोटा सा हाॉस है उसे में छोटी ह फटे घर हुआ करते थे तो मा मर्यम का हाउस बताया रहता है यह जो आप देख रहे हैं मैं अंदर होकर आया और यहां से इसकी एंट्री है और इधर से एक्जिट है इसकी अंदर फोटू है और वहां पर उन्हें जो है जिसस के फोटू है और जो है मा मर्यम का यानि वर्जन तो अब ही जो जा रहे हैं हम नीचे जा रहे हैं और थोड़ी सी में हिश्टी दाइटा हूं कि आखी ने वर्जिन मेरी क्यों बोला जाता है यह देखो पूरा पोर्शन है यह यह आप देख सकते हो कोसाडासी जो जगह है ना एक तरसे यहां का हिल इस्टेशन है और लोग हल आपको पता है कि अल्ला ने उनको जो है बेटा दिया यानि इसा लिए सलाम दिया उनको बेटा दिया तो उनकी शादी तो हुई नहीं थी निकाह तो हुआ नहीं था बट अल्ला को देना था तो यह अल्ला की तरसे हुकम था तो इसलिए उनको जो है वर्जिन मेरी बोला ज माना फील होता है आपको छोटा सा घर है बट वह सेम उन्वान होना दो तीन जगह पर जो है स्टैचू लगा रखा है मामर्यम का और उनने जो है बच्चा है साथ में जो जिसस उनको बोलते हैं यह यहां होगे ना तो यहां पर देखोगे छोटे-छोटे इन लोगोंने जो है यह पर्चे बांध रखे हैं यह तरह के साथ इनका वलीफ है यह लोग मनत मांगते हैं कि जो यह मनत मांग के जाएंगे वो इनकी विश्च पूरी होती है यह देखोगे तो यहां अभी ओ लोग बांध रहे हैं यह देखे और पूरा यहां से लेकर यहां तक इस सारी जगह जो है भाइब होई है यहाँ तक यहां पर भी देखो इन नोंको पीचर लगा रखी यह देखिए हम बापस जो है आज 6 अ जो के यहाँ पर कैफीट एरिया है इधर पर रेख एधर फॉटु घुल मैं एक चीज़ ना चाहता हूं आपको आपको मेरा लास्ट टूर जो था इराग का था जब मैं कर्बला गया और उसके बार नजब गया आप हर जगे पर वहां पर ना अली का फोटू देखा मैंने और मुझा ऐसा रहा कि है जोटी सक्सेत तो है नहीं है मुझा इसलाम के चोथे खलीपा है और कितना बड़ा मरतबा है एक फोटू बहुत सारे लोग हो सकता है कि वह लोग एगरी करते हूं बट वही हमारे हैं तो फोटू के कोई जाइस नहीं है और मेरा मकसद किसी की भामुना को ठेश पोचाना नहीं है बट यह बताना है कि ऐसी सक्सियत उनके आप फोटू में कलप जिनको वो यह कहते हैं कि अल्ला के बेटे हैं इमेज अप गोड होताते हैं और यहां पर फोटू है यानि इस आले इसलाम और अगर मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस आले इसलाम जैसा हमने बाकिया सुन रखा है तो उसमें बता जाता है कि दा डे ऑब जज्ज्मेंट क पता है माँ बेटी की महबत कर जिकर होता है तो मैं मरियम और इसलाम का बाकिया आता है आप आप देखिए तो मुझे सुबह ता पता नहीं था जब बताया गाइट ने कि आज हम जो जा रहे हैं वह वर्जिन मैरी हॉम जा रहे हैं तो मैंने सुचा यह कौन से जगह है जब मैंने गूगल पर सर्च किया तो पता चला कि यह मां मर्यम की वाद चल लिए बहां उनका घर ह तो यह घर है और जो मैंने आपको दिखाया आज है थंड बहुत तेज हो रही है हलके बोंदे भी चल रही है तो मैंने सुचा इसे पैन लेता हूं यहां जो दिखा हमने मां मर्यम का घर देखा और साथ में भूख लग रही थी थी स्नेक्स में तो घर से प्लोटीन लिया थ इसको पी रांग में तो यह काफी हल्दी है मेरे लिए तो ना बोंदे पढ़ने लगी थी हम गाड़ी बैड़ गए अब ही जो हम जा रहे ना वो लैंस करने के लिए जा रहे है एक टूर पैकेज लिया था उसे मेरा लैंस इंक्लूड है तो देखते हैं हम क्या खान खा सकत है और अभी हमने इस जाग को देख लिया जो माम मर्यम का हाउस तो यहां का आप मोसम देखिए यहां का आप नेचर देखिए को समय पहले मोसम ठीक था बरसात होने लगी और यह कोसाडासी मी जगह है तो इसमेर है न बहां से लगवाँ 40 सा 50 किलोमिटर आप माल लीजीए इसको तो यहां आम ही गारी से उतरे हैं और यहां हमारा जो है लेंच होगा और यही जो रास्ता जा रहा है न यही जा रहा है माम मर्यम उनके house को जाता है यही राष्टा झाया है एफ फरस को जाता है माम मर्यम house जो यहां से 6 kilometer है एफ फरस दो केलोमेटर है जो की रोमण समराज्य हुआ करता था एदर ठीक है तो अभी जो जा रहे हैं हम. वो lunch करने के लिए जा रहे हैं वह देखते हैं लॉंच कैसा है फिर मैं आपको सभी वाला फीडबाक देता हूं दोंको हल के बुंदर पड़ रहे हैं यह भी सभी वाकर मैं यह लिए यह नहीं होता ना तो हवा टाइट हो जाती है अब देखना होगा कि यह मुझे इंडियन खाना मिलेगा ने मिलेगा क्यों अच्ट- होगा मिर साबसे और यह हो गई दाल होती है कोई सी और यह स्यं डोग्या पूरा इदर लेखिता हूं क्या क्या है incapable evacड़ राइस हो हुग जो है तुम्मारी की यह वह हो गया विंड़ देखो बजी नाम ध्यान भी नहीं है यह आइधिंग कोई सब्सक्राइब भर हुई वह दर यह होता है अब मेरे काम के जो है ना सिफ एक दो आइटेम है जो दिखाता हूं आपको भाई यह मेरा लंच है यह राइस है यह पोटेटो शलाद है यह वी बीन सलाद है यह वी सब् चाल technici नहीं कुछ भी नेए वाई सब शलाद एक सलाद रौसलाद दीन चार शलाद पांजला यह पूरा सलाद यह अमारे लंच है शलो करते हैं भाई कितना है लंच है आई अभी एक मिलेट है है कोई नहीं इतके यह फिर देखेघए कितनी भीड है इधर यह यह इस इदर मुझे यह ही मिलने वाला है चलो लेंज करते हैं तो भाई यह है बिश्मिल्लाहिर वनमरही यह है बेंज सैलड कोई भी मसाले नहीं है यह है पोटेटो सैलड नमाप में इस कुछ भी नहीं है यह यह बेंज सैलड अब यह क्या है मुझे पता रहे नहीं है जो भी है मिल्स का है और उसके बाद तो अभी ना मेरे पास यह बचाभा हुआ है यह मखाता हुआ हुआ है मिर्च और नमक तो नाम की चीज ही नहीं है तो भाई मुझे लांच बहुत पसंद आया बहुत ही अच्छा लगा और यह मैंने एक और अरेंज रख लिया अगर मैं नंबर दूना दस में से दस नंबर दूंगा क्यों दूंगा यहीं मैं एक्सपेट कर रहा था अगर मैं एक व्हेड महीं ऊक्कंगा तो में फिल्कुर ठीक हो जाओंगा तो अभी हमारा लेंच हो गया है और भी हम जो गारें बठने वाले है पता है जब मैं होटल मैरा था मैं एक्सपेट निंहीं घर था यहां दो लोग नहींते अपश कितनी भीड़ है यह बहुत भीड़ है तो अ तो दिखाता हम आपको पॉइंट तो अभी हम लेंज करके आ गया हैं और यहां हम ने गारी खड़ी करी है और यहां हम आपको दिखाने वाले हैं यह पॉइंट जिसे बोला जाता है यहां देखो यहां परना एक मंदिर भुआ करता था बड़ा और जो एक पिलर है वागी सारे प्लर जो हैं यहां से हड़ चुके है लबत सो सा ज़्वादा प्लर थे वह में दिखाना के पहले कैसे लगती थी और यह दुन्या की सबसे पहले जो साथ अजूबे थे उसमें इस पीछे दुखों को चर्च दिखाई दे रही है तो यह जगह पर तीन धर्म को मानने वाले लोग थे और यह उस समय का एक बैंक हुआ करता था यहां पर आते थे तो वह क्या करते थे यहां पर सबसे सीक्योरिटी वाली जगह थी कुछ टैक्स दिया उन्हें और अपने कोईंस को यहां जमा कर दिया अब मैं यह दखाता हूं कि पहले यह जगह कैसी हुआ करती थी आप इस किन पर आप देखर हो गए यह मंदिर यहां पर सो सजादा आप जो है पिलर देख रहा हो और यहां पर यह भी देख रहे होगे आज यहां कुछ नहीं है रियल में देखोगे सर्फ एक पिलर बचा हुआ है बाकि सारे पिलर जो है खतम हो चुके अगर इसकी लंबाई की बात करूं तो यह 10 मिटर की साथ पढ़ रही है तो मैं अपनी गाड़ी में जा रहा हूं तो यह जो जगह दिखाईती है यह काफी जब आप यहां पर आते हो न तो यह जगह आपको देखने मिलती है और यह सब सब पुरानी जगह में से एक इंती है अब दोखो होता है कि सारा खेल विलीफ का है यानि किसी ने इस जमीन पर जो लोग उत्रे हैं उनको खुदा मान लिया किसी ने सिर्फ सुप्रीम पापर को खुदा माना तो यह सब को जह हैं नस्ते नामोद हो गया कर दो और जो गया है जो किसी ने ने सिर्फ सब दोखें कि को जोग्शय का यह है डिया कि सी ने स्ब्सक्राश कि ने सी ने से विलीफ यह में जाखर शुब अ कि भीबड़ को ख। ह।